हेलो फ्रेंड, नमस्कार। मैं आपका दोस्त रंजन, अपना चैनल में आपको स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि जो B S two B S three जो रोटरी पंप रहते हैं फ्रेंड्स, उसका MPC जाम हो जाता है, सीज हो जाता है, तो कभी कभी पिन भी सीज हो जाता है, तो उससे क्या क्या फॉल्ट आ सकते हैं और कैसे खुलते वो दिखेंगे फ्रेंड्स वीडियो में। ओके, चलिए अभी स्टार्ट करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मशीन पे लगा के हूँ रोटरी पंप, Ve Pump. कोई भी पंप में रीडिंग मारने से पहले MPC खुलता था, और आज MPC खुला हूँ तो पूरा सीज निकला है, पूरा जाम हो चुका है, वो निकल नहीं रहा। तो आप भी कभी भी बिना MPC खुले देखे बिना आप रीडिंग नहीं मारने का, खोल के पूरा साफ सुफ करके अगर डायफ्राम वाइफ्राम फटा होगा तो आप दूसरा डाल लेने का, क्योंकि ये पूरा जाम हो गया है। अगर डायफ्राम जाम अगर होगा ना फ्रेंड्स, तो ये पिकअप भी नहीं करता है, कभी कभी Black Smoke मारता है और पिकअप नहीं करेगा, गियर पे गियर लेगा तो डीजल भी तो ज़्यादा पिएगा, खिंचाई नहीं करेगा। अरे पूरा सीज हो गया तो ऐसा मैं खुलता हूँ, ईयर बैंड एक स्क्रू बाहर बाहर ऊपर से लगा के दस नौ पट्टी बना लगा के इसको ठोकता हूँ हथौड़ी से, तो निकल जाता है। ये थोड़ा मैं स्प्रे लगा दिया हूँ। अगर जाम होने से फ्रेंड्स गाड़ी में भी बहुत प्रॉब्लम आता है। अगर वो जो डायफ्राम जो अपन दिख रहा है बड़ा वाला पिन, उसके अंदर एक छोटा पिन जो अपन ओरिंग डालते फ्रेंड्स, ओरिंग डालते तो ओरिंग वाला जो पिन है वो जाम हो गया। अगर अंदर साइड जाके जाम हो गया तो Black Smoke मारेगा गाड़ी में बहुत। अगर इधर जाम हो गया तो खिंचाई नहीं करेगा, गियर पे गियर लेगा, तो उससे डीजल भी आपका माइलेज में भी फॉल्ट आएगा। और कभी-कभी तो आपको मशीन पे ही समझ में आ जाएगा कि MPC वर्किंग नहीं करता, डीजल जैसा अपन बूस्ट प्रेशर बढ़ाएंगे ना वो वर्किंग नहीं करता है। तो कंडीशन में भी आपको खोल के देखना है। और ओरिंग भी जो छोटा वाला स्मॉल ओरिंग है MPC के अंदर, वो भी लीकेज हो जाता ना, तो भी MPC प्रॉपर वर्किंग नहीं करेगा, गाड़ी में माइलेज का फॉल्ट, खिंचाई का फॉल्ट, ऐसा कस्टमर बोलता है। ये देखिए पूरा सीज हो गया है। ये बॉश का चार सौ बहत्तर नंबर का पंप है, पाँच सौ चार सौ बहत्तर पाँच सौ तेईस ये पंप है फ्रेंड्स। तो इसको खोल के पहले फ्रेंड मैं खोल के मैं ओरिंग डालता हूँ। ओरिंग पूरा जो अंदर का ओरिंग है वो डालेंगे, वो डाल के साफ करके डायफ्राम भी नया डाल देता हूँ और लगाते हैं मशीन पे। आप भी कभी भी फ्रेंड्स ऐसे खोल के देखना है, ठीक है, क्योंकि आप अगर पंप में चालीस हज़ार का भी सामान डाल दो, अगर ये जाम है ना तो आपका वो चालीस हज़ार का भी कोई काम का नहीं है, वो मतलब गाड़ी सही होने वाला नहीं है। ये अगर फॉल्ट होगा आप उसमें हेड रूटर नोजल कुछ भी डाल दो, लेकिन ये अगर प्रॉपर सेटिंग नहीं है, वर्किंग जो पिन दिख रहा है ये अगर वो प्रॉपर वर्किंग नहीं हो रहा तो आपका वो भी कोई मतलब नहीं है। आप पूरा पैसा लगा देंगे भी तो गाड़ी सही होने वाला नहीं है, क्योंकि बहुत सारे मिस्त्री, इंजन मिस्त्री से भी आप प्रॉब्लम फेस किए होंगे, अरे इससे क्या होता है, लेकिन उनको क्या समझाए, मतलब व्हाट्सअप ला के मैं तो व्हाट्सअप ला के भैया आगे देखा दो, अगर ये पाइप नहीं लगा रहे आप गाड़ी के ऊपर तो क्या होता है, कितना फ़र्क आता है। क्योंकि अगर आपको मान के चलो अगर दस सीसी आपको सोलह सीसी रखना है सिंगल स्टॉक में, एमपीसी में एयर नहीं देंगे तो दस बारह सीसी आता है। अगर सात आठ दस सीसी का फ़र्क आ रहा है तो गाड़ी में कहाँ से खिंचाई आएगा, पिकअप नहीं आएगा। गाड़ी के ऊपर भी अगर ये बूस्ट प्रेशर का पाइप अगर लगा नहीं रहेगा तो बिल्कुल खींच गाड़ी खींचेगा नहीं, पिकअप नहीं करेगा, वो गियर पे गियर ले रहा ड्राइवर बोलता है, ठीक है। ये, ये पिन का बात कर रहा था फ्रेंड, ये अगर सीज हो गया तो अंदर साइड अगर जाके पिन सीज हो गया तो Black Smoke मारता है, क्योंकि वो कंडीशन में डीजल क्वांटिटी बढ़ जाता है, तो इतना पूरा सामान है उसका, तो कंडीशन में Black Smoke मारता है। और इधर आ गया तो खिंचाई नहीं करेगा, गियर पे गियर लेगा तो डीजल खाएगा। अगर डायफ्राम फट गया तो फ्रेंड्स पिकअप बिल्कुल नहीं करता है, वो यार बाहर निकल जाता है, वर्किंग जो होना चाहिए वो वर्किंग नहीं करता है, ठीक है। ये पिन का पिन का ज़्यादा बहुत इम्पोर्टेंट है फ्रेंड्स, ठीक है। और कभी-कभी आप मशीन पे जब चेक करते हो तो रीडिंग नहीं आता, जैसे आपको रीडिंग बढ़ाना है, एमपीसी प्रॉपर वर्किंग नहीं करता, तो वो कंडीशन में देखने का पिन थोड़ा प्रॉपर वर्क नहीं होगा, धीरे-धीरे वर्क हो रहा होगा, तो प्रॉपर एयर का जो प्रेशर है वो एयर का प्रेशर से ही अंदर बाहर होना चाहिए। अगर वो बराबर है तो ये कंप्रेसर स्प्रिंग जो है, कंप्रेसर स्प्रिंग नरम वाला डालने का, तो उससे हमारा फ्यूल डिलीवरी बढ़ता है। जैसे आपका फुल लोड अगर नहीं आ रहा है तो फुल लोड तो पूरा टाइट कर देते हो लेकिन नहीं आता, तो वो कंडीशन में वो कंप्रेसर स्प्रिंग डाल के देखना है, वो आ जाता है। स्प्रिंग जितना नरम डालेंगे इतना रीडिंग डिलीवरी बढ़ता है, ठीक है। और जैसे एमपीसी से जो स्मॉल वाला ओरिंग वो कट जाता तो गाड़ी में डीजल लीकेज होता, तो बहुत सारे गाड़ी मालक की ड्राइवर वो एम सी लगा देते, तो ऐसा नहीं करना है। अगर वहाँ पे एम सी लगाएंगे तो एमपीसी प्रॉपर वर्किंग नहीं करेगा और आपका गाड़ी पिकअप नहीं करेगा, ठीक है। यहाँ पे डायफ्राम खोल लेने का, और इसमें अगर डीजल निकलता है, डीजल अगर आपको ऐसे देखने में दिखेगा नहीं, थोड़ा गीला गीला भी लगेगा, तो वो कंडीशन में आप ओरिंग डाल लेने का, ठीक है। अरे वर्किंग अगर डीजल वीजल नहीं है, सूखा है तो अच्छा है। अगर पिन फ्री होना चाहिए, ऐसे लीवर को दबा के रखना है, पिन ऑटोमेटिक आना चाहिए। देखिए अगर नहीं आ रहा तो स्टॉप लीवर को एक दो बार झटका मारना है, अगर आ गया, आने के बाद कोई स्क्रू ड्राइवर लेना है, स्क्रू ड्राइवर लेके इधर लीवर को दबा के इधर रखना है, ठीक है। ऐसे दबा के रखेंगे और स्क्रू ड्राइवर में अंदर ढक लेंगे, अंदर प्रेस करने के बाद वो ऑटोमेटिक बाहर आना चाहिए, ठीक है।
अगर ऑटोमेटिक बाहर आ रहा है तो ओके वर्किंग ठीक है, लेकिन डीजल वीजल लीकेज नहीं होना चाहिए। वहाँ पे गीला पोजीशन अगर नहीं होना, और गीला भी दिख रहा है आपको, जैसे डायफ्राम भी अगर गीला दिख रहा है और अंदर थोड़ा थोड़ा गीला दिख रहा तो कंडीशन में आप उरिंग डाल दो, क्योंकि उरिंग अगर आप डालेंगे नहीं तो यहाँ तो आपको ज़्यादा लीकेज समझ में नहीं आता, लेकिन वो पंद्रह दिन बीस दिन के बाद वो अगर लीकेज हो गया ना, प्रॉपर एमपीसी वर्किंग नहीं करेगा। प्रॉपर एमपीसी वर्किंग नहीं करेगा तो फिर वो डीजल तो लीकेज होगा, बात अलग है, लेकिन एमपीसी भी प्रॉपर वर्किंग नहीं करेगा तो आपका खिंचाई भी नहीं आएगा, ठीक है। और जो स्प्रिंग है फ्रेंड्स, कभी-कभी आप रीडिंग मारते मारते परेशान हो जाते, तो ये जो स्प्रिंग है फुल लोड पूरा टाइट मार देते, लेकिन डिलीवरी बढ़ता नहीं, तो नरम वाला स्प्रिंग डालना है। और ये जो कट है, एक देखिए इधर एक अंदर से कट है और इधर थोड़ा डीप है, तो अगर कट साइड अगर वो पिन को रखेंगे ना तो फुल लोड मतलब डिलीवरी आपका ज़्यादा मिलेगा। अगर इधर रख दिए जो ऊंचा हाइट हो के है उस साइड अगर पिन के फिट किए ना, फिर फुल लोड आपका अंदर जाएगा, ठीक है। तो कभी-कभी किसी किसी में अगर आपको रीडिंग मारने में परेशान हो रहे हो, फुल लोड पूरा टाइट होने के बाद अगर डिलीवरी नहीं मिल रहा तो उसको थोड़ा जिधर गड्ढा है मतलब कट वाला ज़्यादा है वहाँ पे उस वो लाइन में आपको रखना है पिन को, ठीक है। और एक भैया पूछे थे कि मतलब ओरिंग डालने से ऐसा कुछ हो, होता क्या, क्या होता, कैसा चेक करना, तो ओरिंग डालने से यहाँ पे डीजल नहीं आता है, वो एयर का प्रेशर देने के बाद वो वर्किंग करता है, और जितना प्रेस होगा उतना वो पिन अंदर आएगा। वो एयर के प्रेशर से दबाव में ऊपर नीचे डायफ्राम होता है, वो कंडीशन में पिन अपना जो छोटा वाला पिन अंदर बाहर होता है वो वही वो हिसाब से डिलीवरी देता है। और अगर आप बिना एमपीसी के चेक करेंगे, बिना एयर के चेक करेंगे तो प्रॉपर चेक नहीं होगा फ्रेंड्स, इसीलिए एयर दे के चेक करना बहुत ज़रूरी है। और जो भाई के पास अगर एयर का सुविधा नहीं है तो छोटा मोटा कोई भी कंप्रेसर ले लेने का, लेकिन एयर दे के ही चेक करना है।
ओके फ्रेंड्स, फाइनल हमारा वीडियो अब खत्म हो चुका है। जो भाई लोग अगर नया आए मेरे चैनल में नया वीडियो देख रहे हैं वो सब्सक्राइब कर लेंगे प्लीज़। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।